नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। क्या आपने कभी सोचा है कि आर्टिकल 370 और 371 में डिफरेंस क्या है? Jammu and Kashmir से स्पेशल स्टेट का जो दर्जा है वो समाप्त हो चुका है, लेकिन आखिरकार नॉर्थ ईस्ट के कुछ states हैं जहां पर अभी भी आर्टिकल 371 लगा हुआ है। यहां तक कि गुजरात की बात करें, महाराष्ट्र की बात करें, जो कि आर्टिकल 370 के तहत एक स्पेशल provisions उनको प्राप्त है। सोचा है कभी कि आखिरकार 371 जो है वो भी हट सकता है आर्टिकल 370 की तरह? हाल ही में मिजोरम के जो मुख्यमंत्री हैं उन्होंने एक ट्वीट किया था और ट्वीट करने के बाद जितने भी नॉर्थ ईस्ट के states हैं उनको ये कह दिया था कि जैसे आर्टिकल 370 हटा है उसके बाद में अब 370 का 371 का नंबर आने वाला है, तो उसके लिए तैयार हो जाइए। बहुत सारे लोगों ने उनके विपक्ष के अंदर क्रिटिसिज्म करना शुरू कर दिया कि आप पॉलिटिक्स कर रहे हैं यहां पर। कुछ लोग उनके पक्ष में आए कि हो सकता है कि 370 हटने के बाद 371 भी जो है वो हट जाए। तो आज हम लोग ये देखेंगे कि 370 जो हट चुका है Jammu and Kashmir से, तो क्या 371 भी हट सकता है? दोनों के अंदर डिफरेंस क्या है? और 371 जिन भी states को स्पेशल राइट्स मिले हुए हैं, विशेष राज्य का दर्जा मिला हुआ है, तो आखिरकार उनके तहत क्या हो सकता है, क्या प्रावधान है? चलिए बात करते हैं हम लोग आज इस टॉपिक के बारे में। The Indian express के अंदर एक टॉपिक आया था रिसेंटली, 15 दिसंबर की बात है, Beyond Jammu and Kashmir why many states in India enjoy special provision. Jammu and Kashmir के अलावा और भी कई ऐसे states हैं जिनके पास में स्पेशल provisions जो है वो मिले हुए हैं। आखिरकार वो states कौन-कौन से हैं उनके बारे में बात करेंगे। लेकिन हमारे यहां पर जो आप लोग सिस्टम देखते हैं, फेडरल सिस्टम जो देखते हैं, जिसको हम लोग कहते हैं union of states as according to article number 1, हम यहां पर देखते हैं कि यूनियन ऑफ states का हमारे यहां पर कंसेप्ट है, लेकिन क्या फेडरलिज्म है? फेडरलिज्म जो है ऐसे शब्द का प्रयोग हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी हम लोग बोलते वक्त या फिर पढ़ते वक्त ऐसे वर्ड का यूज करते हैं, फेडरल या क्वासी फेडरल। देखिए, पहले तो आप लोग फेडरल मींस समझिए। फेडरल मींस होता है कि पूरे देश को एक यूनिटी बनाए रखने के लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसके पास में provisions होते हैं कि वो किसी भी तरीके से states को अपने अंदर मिलाए रखता है और वो तमाम provisions, वो पावर जो है वो सेंटर के पास में होती हैं। तो जब ये सारी पावर सेंटर के पास में होती है तो हम लोग कहते हैं कि उसके अंदर फेडरलिज्म है। लेकिन कुछ states जो है, जैसे नागालैंड की बात करें, जैसे हम लोग मिजोरम की बात करें, अरुणाचल प्रदेश की बात करें, सिक्किम की बात करें, उनके पास में कुछ स्पेशल राइट्स हैं जो कि केवल उन्हीं राज्यों की जो असेंबली है, लेजिस्लेटिव असेंबली है, गवर्नर्स हैं, उस पावर का यूज कर सकते हैं। तो पहले जो फेडरल सिस्टम था जहां पर केंद्र सरकार को पावर था, लेकिन कुछ स्पेशल स्टेट जो है उनको अगर पावर मिल जाता है तो ये क्वासी फेडरल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है।
तो ये जो मीन्स है ये आपको समझ में आना आ रहा होगा। यूनिटरी सेटअप मतलब हम लोग जो है वो एकात्मक शासन की ओर जो है तब जब बढ़ते हैं तो सेंटर के पास में तमाम पावर होती है। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को एक चीज यहां पर क्लियर कर देना चाहता हूं, जो नॉर्थ ईस्ट के states हैं वहां पर एक स्पेशल कल्चर है, वहां के रहन सहन का तरीका, उनके जितने भी त्यौहार हैं, रिलीजियस एक्टिविटीज हैं, उनको मनाने का तरीका सबका अलग-अलग है। यहां तक कि एक ही स्टेट के अंदर आपको बहुत सारे तरीके मिल जाएंगे, बहुत सारे धर्म को मानने वाले लोग मिल जाएंगे, बहुत सारे रीति रिवाज को मानने वाले लोग मिल जाएंगे, लेकिन वो सारे एक स्टेट के अंदर, मतलब डाइवर्सिफिकेशन काफी ज्यादा है। और अगर डाइवर्सिफिकेशन काफी ज्यादा है तो कॉन्फ्लिक्ट भी ज्यादा होगा, और उसी कॉन्फ्लिक्ट को बनाए रखने के लिए, उसको रिजॉल्व करने के लिए उनको स्पेशल states का दर्जा मिला हुआ है। दूसरी बात, आर्टिकल 370 जब Jammu and Kashmir में लगाया गया था तो Jammu and Kashmir किस तरीके से भारत के अंदर मिला था, इंस्ट्रूमेंटेशन ऑफ एक्सेशन के तहत भारत के अंदर मिला। उस समय राजा हरि सिंह पटेल के पास में आते हैं और उस एक्सेशन को साइन करते हैं और उसके बाद में Jammu and Kashmir भारत में मिलता है। Jammu and Kashmir के मिलने का तरीका और नॉर्थ स्टेट के मिलने का तरीका अलग-अलग है। हमने Jammu and Kashmir को मिलाया था वहां के राजा के कहने पर, लेकिन नॉर्थ ईस्ट के साथ में ऐसा नहीं है। नॉर्थ ईस्ट के जो states हैं वो ऑलरेडी भारत के हिस्सा थे। आप जम्मू सिक्किम को छोड़ दीजिए, सिक्किम के अंदर हमने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके पहले उसको सिक्किम को एसोसिएट स्टेट का दर्जा दिया था, बाद में उसको हमने स्टेट का दर्जा दे दिया था। लेकिन दोनों के लिए अलग-अलग जो कंडीशन है, जो फेवरेबल कंडीशंस हैं, वो अलग-अलग हैं। इसीलिए आज नॉर्थ ईस्ट के states को एक अलग दर्जा दिया गया है। बात करते हैं हम लोग इनके कल्चरल और अदर जो एक्टिविटीज है, लेकिन जब हम लोग बात करते हैं as according to Indian constitution, states do have autonomy, the constitution tilts toward the centre on certain areas. मतलब कुछ provisions ऐसे हैं जहां पर हमारा जो यूनिटरी सिस्टम है या फेडरल सिस्टम है वो क्वासी फेडरल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। जैसे हम लोग कहें कि जो सेवंथ शेड्यूल है भारतीय संविधान की अनुसूची 7 जो कि जिक्र करती है यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, जहां पर यूनियन लिस्ट जो कि बात करती है कि सेंटर के पास में पावर्स होंगे कानून बनाने के, वहीं स्टेट लिस्ट बात करती है स्टेट को कुछ पावर्स दिए गए हैं उस पर कानून बनाने के लिए, जबकि कॉन्करेंट लिस्ट ये कहती है जो कि हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है, वो ये कहती है कि केंद्र और राज्य दोनों मिलकर कानून बना सकते हैं। तो ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की कुछ विशेषताएं हैं, लेकिन इसके चलते हमारे पास में कुछ provisions हैं जो कि states को कुछ स्पेशल राइट्स देते हैं। जैसे हम लोग जब बात करते हैं right after article 370 the constitution creates special provision, provision for at least 9 states. मतलब अभी आप लोगों को पता होगा कि आर्टिकल 371 ए से लगाकर, मतलब 371, 371 A, 371 B, C, D, E, F, G, H, I, यहां तक लगाकर हमारे पास में ये जो states बचे हैं हर स्टेट के लिए अलग-अलग provision डिसाइड किए गए हैं।
लेकिन शुरुआत में जब इनको लगाया गया था तो यह कहा गया था कि ये बेसिकली टेम्परेरी है, ट्रांजिशनल है, जब आवश्यकता होगी तो हटा देंगे, अभी टेम्परेरी तौर पे हम लोग इनको स्पेशल states का दर्जा दे रहे हैं, लेकिन तब से लेकर अब तक इनको स्पेशल states का दर्जा मिला हुआ है। तो जब मिजोरम के मुख्यमंत्री ने यह ट्वीट किया था कि आर्टिकल 370 जैसे हट चुका है 5 अगस्त 2019 को, उसके बाद में आर्टिकल 371 जो है वो भी हटने वाला है, तो हम लोग इस चीज को कंफर्म कर देते हैं कि अमित शाह जी ने रिसेंटली पार्लियामेंट के अंदर यह कह दिया है कि आर्टिकल 370 को हटाया जरूर है, लेकिन हम लोग आर्टिकल 371 पर कोई भी कार्रवाई नहीं करेंगे, वो ज्यों की त्यों ही जो है वो बना रहेगा, हम लोग उसमें कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करने वाले हैं। ठीक है, आर्टिकल 371 जो कि बात करता है states ऑफ महाराष्ट्र और गुजरात, स्टेट जैसे मराठवाड़ा है ना, तो वहां के जो एरिया है उसके लिए स्पेशल बोर्ड जो है उसका गठन किया जाए, डेवलपमेंट बोर्ड, ताकि वहां का विकास किया जा सके, इसलिए उनके विकास की बात यहां पर की जा रही है। देखिए, हर राज्य के अंदर कुछ ना कुछ पिछड़े हुए क्षेत्र रहते हैं। जैसे मैं राजस्थान से बिलोंग करता हूं तो राजस्थान के डूंगरपुर, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, वहां पर टीएसपी एरियाज हैं। अभी भी जनजातीय जो समूह है वो इतने ज्यादा विकसित नहीं हुए हैं। अभी भी आप लोग कई बार न्यूज़पेपर्स के अंदर फोटो आती है कि उनके पास में भाले हैं अभी भी, जो कि आदिवासी काम में लेते थे वो भी आज वो काम में लेते हैं। तो मतलब इतना डेवलप उन्होंने नहीं किया है, इसलिए जो पिछड़े हुए राज्य हैं, पिछड़े हुए क्षेत्र हैं राज्यों के अंदर, उनको, उनको विकसित विकास करने के लिए ऐसे आर्टिकल्स का होना जरूरी है। आर्टिकल 371 ए की बात करें तो नागालैंड की जब हम लोग बात करते हैं तो नागालैंड देखिए ये एक ऐसा स्टेट है जहां पर जाने के लिए भी आपको आईएलपी की जरूरत पड़ती है, इनर लाइन परमिट की जरूरत पड़ती है, वहां पर आप लोग रह नहीं सकते हैं, परमिशन की जरूरत पड़ती है। तो नागालैंड का प्रोविजन ही अलग है। वहां के जो गवर्नर, यानी कि यहां पर देखिए राष्ट्रपति जो है ना, राष्ट्रपति उनके पास में पावर होती है नागालैंड को लेकर। Special provision with respect to state of Assam, Manipur, Andhra Pradesh, जैसे आंध्र प्रदेश तेलंगाना के लिए दो आर्टिकल हैं डी और ई। तो यहां पर जितने भी लोकलाइट्स हैं, यहां के रहने वाले जो लोग हैं, उनके लिए नौकरियों के अंदर, जॉब्स के अंदर रिजर्वेशन पहले इन लोगों को दिया जाएगा, बाद में अदर states को दिया जाएगा, प्रेफरेंस बाद में किसी और को देंगे। तो इन लोगों के विकास के लिए ही है ये। जैसे एफ की बात करें जो कि बात करता है सिक्किम के बारे में, तो सिक्किम को पहले आर्टिकल टू ए के तहत जो है एसोसिएट स्टेट का दर्जा दिया गया था, बाद में फिर हमने 36 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया और आर्टिकल टू ए को खत्म कर दिया और सिक्किम को हमारे अंदर मिलाकर उसको स्टेट का दर्जा दे दिया गया था। और उसके बाद से ही सिक्किम जो है उसके अंदर आर्टिकल 371 एफ जो है वो लागू है। 371 जी जिसकी बात करते हैं मिजोरम, ये जितने भी states आप लोग यहां पर देख रहे हैं, इन states के अंदर बेसिकली जो गवर्नर होते हैं उनको किसी स्पेशल एरियाज के अंदर डेवलपमेंट करने की अथॉरिटी दी जाती है।
महाराष्ट्र, गुजरात की जैसे मैंने आप लोग को बताया कि यहाँ पर सेपरेट सेपरेट डेवलपमेंट बोर्ड जो है उसका गठन किया जाएगा ताकि कच्छ का जो क्षेत्र है, सौराष्ट्र का क्षेत्र है, वहाँ पर विकास किया जा सके। और इसके अंदर वहाँ के जो गवर्नर है, वो इसमें महत्वपूर्ण योगदान देते हैं। आर्टिकल 371 की एक ही बात करें तो नागालैंड के लिए स्पेशल प्रोविज़न है। वैसे तमाम आर्टिकल जो है वो डिसाइड किए गए, लेकिन हमारा कंसर्न यहाँ पर यह नहीं है कि हम लोग हर स्टेट के बारे में पढ़े। हमारा कंसर्न ये है कि क्या आर्टिकल 370 हट चुका है तो 371 भी हटेगा, पहली बात। दूसरी बात, आर्टिकल 370 और 371 के अंदर डिफरेंस क्या है, इस चीज़ को हम लोग को लास्ट तक क्लैरिफाई कर देना है। ठीक है, चलिए अब देखिए कि आर्टिकल नंबर 371 क्या कहता है कि Nagaland and Mizoram for example enjoy negotiated autonomy, negotiated autonomy मतलब उन राज्यों के पास में स्वतंत्रताएँ हैं, जैसे बाहर के, जैसे हमारी पार्लियामेंट है या फिर कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो लागू नहीं होता है, उनके खुद के कानून वहाँ पर लागू होते हैं। वो जैसा न्याय करना चाहे, जुडिशरी करना चाहे, खासतौर पर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स भी जो है वो इन states के अंदर लागू नहीं होते हैं, इसलिए उनको एक ऑटोनॉमी जो है वो दी गई है ताकि वो कोई भी पॉलिटिकल कॉम्प्रोमाइज जो है वो उनको नहीं करना पड़े। ठीक है, इसके साथ में ही मिजोरम के साथ में और भी कई स्टेट जो है उनको ये दर्जा प्राप्त है। उनकी रिलीजियस जो एक्टिविटीज हैं उनके अंदर इतना डाइवर्सिफिकेशन है कि उनको बचाए रखने के लिए ही उनको ये स्पेशल प्रोविजन जो है दिया गया है। अगर हम लोग बात करें दिल्ली की, दिल्ली की अगर बात करें तो दिल्ली के लिए आर्टिकल 239 ए ए डबल ए है। अब ये बात करता है, देखिए यहाँ पर prescribes for a unique arrangement for the administration of the national capital, मतलब जो नेशनल कैपिटल है उसके लिए स्पेशल अरेंजमेंट है। फर्स्ट जो शेड्यूल है जिसके अंदर सभी राज्यों का उल्लेख है, वहाँ पर दिल्ली का जिक्र नहीं किया गया है। वहाँ पर यह जिक्र किया गया है कि the power of legislature upon subject to the in the state and the concurrent list in the seventh schedule, मतलब फर्स्ट लिस्ट जो है वहाँ पर इसका जिक्र नहीं किया गया है। बेसिकली जो सेवंथ शेड्यूल है वहाँ पर uh, जो इस दिल्ली है इसके बारे में जिक्र किया गया है कि वहाँ पर जो भी राइट्स वगैरह होंगे, जो भी कानून आएँगे, वो राष्ट्रपति की सहमति से वहाँ पे बनाए जाएँगे। और आप लोग को पता भी होगा कि मुख्यमंत्री की नियुक्ति दिल्ली के अंदर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो हम लोग सीधे तौर पर यह कह सकते हैं कि आर्टिकल 370 को हटने के बाद ये चांसेस नहीं है कि आर्टिकल 371 हटे। और 370 को लगाया किस बेसिस पे गया था, क्योंकि वो जम्मू कश्मीर जहाँ पर हिंदू शासक था, जनता मुस्लिम थी, विरोध कर रही थी शासक का, उसको मिलाना जरूरी था, उसका बेस अलग था। आज नॉर्थ ईस्ट के जो states हैं वो ऑलरेडी हमारा हिस्सा है, लेकिन वहाँ पर रिलीजियस जो प्रैक्टिसेस हैं उसके अंदर इतना ज्यादा डाइवर्सिफिकेशन है कि उसको बचाए रखना, उनके अंदर कॉन्फ्लिक्ट होना, जैसे आप मणिपुर के अंदर देखिए कितना कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, तो ये कई बार जो है वो कॉन्फ्लिक्ट और इंसर्जेंसीज वगैरह बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, उसको बचाए रखने के लिए, वहाँ पे डेवलप करने के लिए स्पेशल राइट्स जो है वो दिए जाते हैं, स्पेशल स्टेट का दर्जा जो है वो इन लोगों को दिया जाता है। हम लोग बात करें आईएलपी की। अब देखिए आईएलपी क्या होता है, इनर लाइन परमिट है। कुछ ऐसे स्टेट है जहाँ पर अगर आप लोग एज ए टूरिस्ट जा रहे हैं तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, इनर लाइन परमिट आप लोग को लेना पड़ेगा।
लेकिन जैसे कोई गवर्नमेंट ऑफिसर है, वहाँ पे राज्यपाल है, राष्ट्रपति है, कोई मंत्री अगर वो जा रहे हैं तो उनको लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अगर जनरल अगर नॉर्मल पीपल है तो आप लोगों को लेना पड़ेगा। जैसे आसाम है, ठीक है ना, आसाम के अंदर है, मेघालय में, मणिपुर में, त्रिपुरा के अंदर, इनको आपको, इनमें जो है आपको आईएलपी लेना पड़ता है। तो ये बेसिकली इसीलिए है ताकि वहाँ की संस्कृति है, वहाँ के धार्मिक जितने भी कार्यक्रम हैं, वहाँ की कल्चरल एक्टिविटीज को बचाए रखने के लिए, वहाँ की संस्कृति बची रहे, कोई भी छेड़छाड़ ना हो, इसीलिए वहाँ पर ये स्पेशल प्रोविजन दिए गए। जम्मू कश्मीर जम्मू कश्मीर के साथ में ऐसा नहीं है, समझ रहे हैं आप लोग। तो ये बेसिकली एक मेजर डिफरेंस जो है वो हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। I hope ये टॉपिक जो है आप लोग को थोड़ा सा और क्लैरिफाई हुआ होगा। आप लोग हमारे लिमिटलेस लीडरशिप कोर्स के साथ में जुड़ सकते हैं, वहाँ पर आप लोगों को कोड यूज करना है लीडर, जिससे आप लोगों को डिस्काउंटेड प्राइस के अंदर कोर्स मिलेगा। साथ ही में ये जो हमारा कोर्स है वो एक दिसंबर से शुरू हो चुका है, आप लोग इसमें जरूर एनरोल करें। आप लोगों के लिए टेलीग्राम चैनल है दीपक इंदौरा ऑफिशियल, आप लोग मुझे यहां पर ज्वाइन कर लीजिए। लेक्चर की pdf जो है वो आप लोग को यहां पर शेयर की जाती है, वहां से आप लोग डाउनलोड भी कर सकते हैं। ठीक है, चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।